साथियों, हम जब पंदरपूर जैसे अपने तिर्थों का विकास करते हैं, तो उससे केबल सांस्कृतिक प्रज़ती यह नहीं होती, पूरे छेत्र के विकास को बल मिलता है। जो सडके यहां चवडी हो रही हैं, जो नए हाइवे सिकृत हो रहे हैं, उसमें यहां धार्मिक परियाटन बढ़ेगा, नए रोजगार आएंगे और सेवा अभ्यानों को भी गति मिलेगी। हम सभी के स्रधे, अटाई विहरी वाजपाई मानते भी थे, कि जहां हाइवे पहुंच जाते हैं, सडके पहुंच जाती हैं, वहां विकास की नई धारा बहने लगती है। इसी सोच के साथ उन्होंने स्वानिम चत्रभूच की शुरुवात कराई। देश के गावों को सडकों से जोडने का अभियान भी शुरू किया। आज उनी आदर्सों पर देश में आधूनिक इंफ्रास्ट्रेक्टर पर तेजगर्ती से काम हो रहा है। देश में Health Infrastructure को बढ़ावा देने के लिए Wellness Center खोले जा रहे हैं, नए Medical College खोले जा रहे हैं, डिजिटल व्यवस्ताओं को बढ़ाया जा रहा है। देश में आज नए हाइवेज, वाटर वेज, नई रेल लाइने, मेट्रो लाइने, आधुनिक रेलवे स्टेशन, नए एरपोर्ट, नए एर रूट्स का एक बढ़ा विस्त्रूत नेटवर्क बन रहा है। देश के हर गाउं तक आप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचाने के लिए भी तेजी से काम हो रहा है। हर गरीब को पक्का मकान, हर गर में सवचाला है, हर परिवार को बिजली कनेक्शन, हर गर को नल से जल और हमारी माताव भेनों को गैस कनेक्शन। ये सपने आज सच हो रहे हैं, समाज के गरीब, बन्चीत, दलीत, पिछडे, मद्दमबर को इनका सबसे ज़्यादा लाब मिल रहा है।